नमस्कार, मैं हूं हिमांशु और आप देख रहे हैं हलचल इंडिया, बेबाक खबर तेज असर। आइए नजर डालते हैं आज की खबरों पर।
muzaffarnagar के मेरठ रोड स्थित विकास भवन के सामने गोल्डन इन होटल के सभागार में Azmat Ali Khan girls inter college के छात्राओं के सम्मान में भव्य समारोह का आयोजन किया गया। इस सम्मान समारोह में मुख्य अतिथि के रूप में देश के प्रमुख शिक्षाविद, प्रमुख समाजसेवी, श्री राम ग्रुप ऑफ कॉलेजेस के चेयरमैन डॉक्टर SC Kulshreshtha रहे, जबकि कार्यक्रम की अध्यक्षता अंतर्राष्ट्रीय ख्याति प्राप्त शायर और अजमत गर्ल्स इंटर कॉलेज के प्रबंधक नवाज देवबंदी ने की और विशिष्ट अतिथि के तौर पर प्रमुख युवा समाजसेवी कुंवर अभिनव स्वरूप व इस्लामिक विद्वान मौलाना सालिम रहे। यहाँ पर होटल गोल्डन इन के प्रबंध निदेशक युवा समाजसेवी नईम शाह ने सभी अतिथियों का स्वागत किया। कार्यक्रम को सिद्दीकी वेलफेयर सोसाइटी के अध्यक्ष प्रमुख युवा समाजसेवी सुलेमान सिद्दीकी ने सराहनीय ढंग से संपन्न कराया। इस दौरान अजमत अली खान इंटर कॉलेज की हाई स्कूल की टॉपर छात्राएं फलकनाथ, फरहीन और इंटरमीडिएट की टॉपर छात्राएं इरम अकबर, ईशा परवीन आदि को स्मृति चिन्ह व प्रशस्ति पत्र देकर सम्मानित किया गया। इसके अलावा हाई स्कूल के अन्य टॉपर छात्राएं बुशरा, अक्षा परवीन, बुशरा, सानिया, सानिया द्वितीय, शिबरा नाज, शकीरा, खुशी, इकरा, नाबिया, इल्मा, इरम, परवीन, बुशरा, हुमैरा, आशा आदि को स्मृति चिन्ह व प्रशस्ति पत्र देकर सम्मानित किया गया। इसके अलावा इंटरमीडिएट की टॉपर छात्राओं को भी सम्मानित किया गया।
कार्यक्रम जो है होटल गोल्डन इन में संपन्न हो रहा है, जिसमें हमारे Azmat Ali Khan girls inter college की बेटियां को हम सम्मानित कर रहे हैं और इसके जो मैनेजर हैं हमारे विश्वविख्यात पोइट हैं नवाज देवबंदी साहब, वो भी यहाँ मौजूद हैं, इस कार्यक्रम की अध्यक्षता कर रहे हैं। और हमारी बेटियों ने ये मिथक तोड़ दिया कि मुस्लिम बेटियां नहीं पढ़ सकती हैं। जैसा अभी बताया कि ज़िले की 10 लड़कियों में इस इंटर कॉलेज की 4 लड़कियां मौजूद हैं। मैं समझता हूं किसी भी इंटर कॉलेज की 4 बेटियां टॉप 10 में नहीं होगी। इसके लिए मैं इस इंटर कॉलेज की प्रिंसिपल साबिया रईस मैडम को और नवाज देवबंदी साहब को बधाई देता हूं। और साथ में जो गोल्डन इन होटल में हमारे नईम साहब ने ये प्रोग्राम रखा है, मैं समझता हूँ इससे हमारी बेटियों का उत्साह बहुत बढ़ेगा और बेटियां ये आगे भी बहुत अच्छा काम करेंगी, ऐसी मैं आशा करता हूँ। मैं इस कार्यक्रम के आयोजक जो मुजम्मिल हैं, बहुत बड़े पत्रकार भी हैं, उनको बधाई देता हूँ। सुलेमान को बहुत बहुत बधाई देता हूँ और ऐसे ही वो हमारी बेटियों का उत्साह बढ़ाते रहें, जिससे ये बेटियां आगे भी बहुत अच्छी निकलें।
देखिए, समाज में शिक्षा एक बहुत इम्पोर्टेंट रोल अदा करती है। समाज और देश की उन्नति के लिए आधारशिला शिक्षा है। अगर अच्छा नक्शा बनेगा तो ज़िंदगी और समाज अच्छा बनेगा। बेसिक एजुकेशन अगर अच्छी होगी तो मैं समझता हूँ हायर एजुकेशन खुद ब खुद अच्छी। इसी की Nawab Azmat Ali Khan girls inter college ने कोशिश की है कि बच्चों को बेसिकली यानी कि पाँव मजबूत हो जाएंगे तो ये रेस घोड़ा बन सकेंगे। ये बात हमारे स्टाफ ने, हमारी प्रिंसिपल मैम ने साबित की है कि पूरे डिस्ट्रिक्ट में जो टॉप 10 गर्ल्स हैं उसमें 4 बच्चियां अजमत गर्ल्स कॉलेज की हैं। तो बहरहाल ये एक बहुत बड़ा कंट्रीब्यूशन है, लेकिन उसके साथ साथ अच्छा काम करने वालों का उत्साह वर्जन करना, उनकी हौसला अफजाई करना, ये समाज की जिम्मेदारी है और उस जिम्मेदारी को गोल्डन इन के जो जिम्मेदार हैं नईम भाई, उन्होंने निभाया है, उनको भी बहुत बहुत मुबारकबाद। मैं समझता हूँ कि अच्छा काम करना अलग चीज़ है, लेकिन अच्छे काम की पजीराई होना, उसका उत्साहवर्जन करना, ये भी एक सामाजिक जिम्मेदारी है। तो ये एक ऐसा फंक्शन है कि होना चाहिए ऐसे फंक्शनों को। बच्चे मेहनत करते हैं, स्टाफ मेहनत करता है, स्कूल मेहनत करता है, जब रिजल्ट निकल आता है तो फिर लोग उस रिजल्ट को लेकर के बहुत अच्छा तौर पे मतलब लोगों को पेश करना चाहिए। बहरहाल गोल्डन इन का, नईम भाई का, और यहाँ जो हमारे कुलश्रेष्ठ जी, अभिनव जी, मौलाना अशरफ साहब, हमारे स्कूल की प्रिंसिपल मैम बैठी हैं, इन सब का शुक्रिया और इन बच्चों को बहुत बहुत मुबारकबाद। और हो सकता है कि आपको फिर मतलब है कि आना पड़े जब ये किसी और बड़े फंक्शन के लिए आपको मदऊ करेंगे। तो मैं इन बच्चों को, इनके गार्जियंस को और गोल्डन इन के ज़िम्मेदारों को मुबारकबाद पेश करता हूँ कि उन्होंने हमारे बच्चों का उत्साह वर्जन।
हमारे होटल में आज होटल गोल्डन इन में एक प्रोग्राम रखा गया, जो नवाब अज़मत अली खान की जो छात्राएं हैं उन्होंने डिस्ट्रिक्ट लेवल पे टॉप किया है। 4 छात्राओं ने, 2 इंटर कॉलेज की और 2 हाई स्कूल की। तो हमने उनको यहाँ पर बुला के अपने होटल गोल्डन इन में उनका सम्मान किया है, उनको पुरस्कार दिया है। मुख्य अतिथि यहाँ पर डॉक्टर नवाज देवबंदी और श्री राम ग्रुप ऑफ कॉलेज के चेयरमैन डॉक्टर SC श्रेष्ठ जी आए थे। ग्रैंड प्लाजा के जो ऑनर हैं अभिनव स्वरूप जी, वो आए थे।
हलचल इंडिया को देखते रहिए और लाइक सब्सक्राइब करना ना भूलें।